पूरे देश में नींबू की बढ़ती कीमतों ने लोगों के दांत खट्टे कर दिए हैं। अमूमन दो से पाँच रुपए के बीच बिकने वाला नींबू आज दस से पंद्रह रुपए तक पहुंच चुका है। बढ़ती नींबू की कीमतों ने इस बार लोगों को चौंकाया है। ऐसे में जमुई जिले का एक ऐसा गांव जो बढ़ती नींबू की कीमतों की वजह से सुर्खियों में आ गया। जी हाँ, जमुई का एक ऐसा गांव जहां बारह आदिवासी महिलाएं मिलकर सामूहिक रूप से करती हैं नींबू की खेती। जमुई जिले के सिकंदरा प्रखंड के धनिमातरी गांव की बारह महिलाएं समूह बनाकर लगभग डेढ़ एकड़ में नींबू की खेती कर रही हैं। यहीं की जमीन नींबू की खेती से पहले बंजर थी, जिसको एक संस्था की पहल पर यहां की महिलाएं आगे आकर नींबू की खेती कर रही हैं। नींबू की खेती कर यहां की महिलाएं आत्मनिर्भर बनकर आसपास की महिलाओं के लिए मिसाल कायम कर रही हैं। धनिमातरी गांव जिले में नक्सल प्रभावित इलाका माना जाता है और इस गांव में महज बासठ आदिवासियों के घर हैं और इस गांव के मर्द रोजी रोटी की तलाश में दूसरे राज्यों में जाकर नौकरी करते हैं। ऐसे में यहाँ की महिलाएं आत्मनिर्भर बनकर महिलाओं के लिए मिसाल कायम कर रही हैं।
जी नमस्कार, आप देख रहे हैं Jamui Today और मैं डीके। अभी हम मौजूद है जमुई के सिकंदरा प्रखंड के लछुआर थाना अंतर्गत धनमातरी गांव में, और ये धनिमातरी गांव एक काफ़ी नक्सल प्रभावित क्षेत्र माना जाता है और यहाँ पे आदिवासी समुदाय के लोग यहाँ पे वास करते हैं। और आपको बताते चले कि धनिमातरी गांव में यहाँ नींबू की खेती बड़े पैमाने पे तकरीबन डेढ़ एकड़ की ज़मीन में यहाँ पे ग्यारह किसान महिलाओं के द्वारा किया जा रहा है। एक और जहाँ नींबू की कीमतें आसमान छू रही है और उनके नींबू नींबू के जो लोग स्वाद लेने वाले उनकी दांत भी एक तरफ से माना जाए तो दांत खट्टे कर रहे हैं। और वहीं धनिमातरी के गांव के महिलाओं के द्वारा आप देख सकते हैं कि ये डेढ़ तकरीबन डेढ़ एकड़ की ज़मीन में नींबू की खेती कर रही है। महिला किसान है, उनसे बात करते हैं कि इसकी तैयारी और इस ज़मीन पे पहले क्या उगाया जाता था, पहले इस तरह इस ज़मीन पे किस तरह की स्थिति थी और क्या यहाँ इसमें उपजाया जाता था।
कुछ नहीं उपजाता था इसमें तो नदी बह रहा था और नदी जो बह रहा था तो <clears throat> ऐसी परती रहा था तो इसमें नींबू और अमरूद अभी लगाए हैं।
तो इस नींबू खे, की खेती से कितने की इनकम हो गई है अभी तक?
साढ़े सात हज़ार रुपये हम कमाए हैं।
साढ़े सात हज़ार कमाए हैं ना।
जी।
तो अब अगला फसल जो इसका है कब टूटेगी ये?
अभी तो फरवे की असर तो बढ़ेगा तभी न टूटेगा, इसका भी पानी के कमी से नींबू नहीं बढ़ा।
और यहाँ पे और यहाँ पे महिला यहाँ पे मौजूद है, गांव की महिला हैं जिन्होंने इस खेती को आगे बढ़ाने का काम किया है। कैसा लग रहा है इस इस तरह का खेती करने से आपको क्या फ़ायदा हो रहा है?
बहुत फ़ायदा हो रहा है।
क्या फ़ायदा हो रहा है जैसे कि आप बताएं हमको?
कि फ़ायदा हो रहा है कि नींबू लगा है अगला बार बेचे हैं पाँच हज़ार रुपया बेचे हैं तो कुछ में पूँजी लगा दिए हैं वो फ़ायदा हो रहा है। और जो फर रहा है नींबू तो उसमें पानी पटा रहे हैं। पटेगा तो नींबू बढ़ेगा कुछ में रस भरेगा तब बिक्री होएगा।
फिर ये कब ये ये, ये नींबू की फसल कब टूटेगी फिर?
टूटेगी बढ़ेगा रस होएगा तब न टूटेगी अगला साल टूटेगी। छः महीना पाँच महीना बाद टूटेगी। अभी धूप है गर्मी है तावा है।
ये फसल को कब लगाया गया था इस तरह का?
ये फ़सल तो हो गया लगभग तीन साल हो गया है तीन साल हो गया है।
तीन साल हो गया है। इस गांव में जो ये नींबू की खेती हो रही है और इससे पहले इस ज़मीन पे क्या किया जाता था?
कुछ भी नहीं होता था इसमें जंगल रहता था ऐसे ही नदी बहता था इसमें कुछ भी नहीं होता था।
तो आप लोग इस खेती को मतलब कैसे अंजाम दिए, कैसे क्या मतलब सोच आया जो कि इस नींबू की खेती को करना है?
हाँ हम सब के कोई बताया और क्या बोलता दो हज़ार उन्नीस से इसको साफ़ सुथरा किया उसके बाद जोतने कोड़ने के बाद फिर खद्दा खने उसके बाद बोला नींबू नींबू और अमरूद लगाना है तो फिर लगाए।
यहाँ पे और एक शख्स यहाँ पे मौजूद है हमारे साथ में और इनसे बात करते हैं कि इस तरह के खेती का जो खेती करने का प्रयास किया गया था तो क्या मतलब कहेंगे, ये जो खेती हो रही है कब से ये खेती यहाँ पे किया जा रहा है?
इसका निर्माण हम 2019 में किए थे। तो थोड़ा सा और जानकारी दे देते हैं कि 2018 में जेएमएम मैंने जेएम फाइनेंशियल के सहयोग से बेटर वर्ल्ड फाउंडेशन एक संस्था है, जो उसका एक योजना था कि सामूहिक बगीचे का निर्माण करवाना हर गांव में। संजोग है कि इस गांव का भी चयन हमारे संस्था में किया गया था। तो उसी संदर्भ में गांव में बैठकों का दौर चला, लोगों को मैंने समझाया गया, बताया गया कि आने वाले समय में सामूहिक बगीचे का निर्माण करने से क्या लाभ होगा। तो उसी के तहत लोगों के दिमाग में बैठा बात और लोग तैयार हुए। इस प्लॉट का विजिट किया गया हमारे एक्सपर्ट के द्वारा और उन्होंने बताया कि इसमें नींबू का खेती बेहतर तरीके से किया जा सकता है।
तो ये नींबू की खेती में ये जो कितने एकड़ में ये नींबू की खेती किया जा रहा है किसानों के द्वारा, कितने पौधा लगाया गया है इसमें
डेढ़ एकड़ में है, तीन सौ के आसपास,
और इसमें कितने किसान लोग काम कर रहे हैं?
ग्यारह किसान, ग्यारह किसान।
ग्यारह किसान कर रहे हैं।
हाँ।
तो इसमें कितनी की कमाई हो जाती है सालाना?
सालाना के हिसाब से उधर कोरोना में हम लोगों का थोड़ा मार्केट गड़बड़ा गया था, लेकिन उसके बाद जब हम इसका शुरुआत किए तो लोगों का जहाँ कुछ नहीं इनकम था, लोगों का अपना नगद होता है ना, उस तरह का महिलाओं के पास अपना कुछ नहीं था, उनको निर्भर रहना पड़ता था अपने परिवार के ऊपर, मालिक के ऊपर। और माल मर्द नाम का यहाँ कोई चीज़ है नहीं, साल भर लोग निकल गए, अभी निकल गए तो वो आप अगले साल आएंगे। तो उसके लिए कि यहाँ रहते हैं, इसके लिए नगद कुछ इनकम हो, तो इनको फ़ायदा मिला है लगभग हर घर में किसी को दस हज़ार, किसी को नौ हज़ार, किसी को छः हज़ार, इस तरह से जिसका जितना पौधा है उसके हिसाब से लोगों को।
इस तरह के जो बंजर भूमि थे शुरू शुरुआती दौर में, तो कितनी कठिनाइयों की सामना करना पड़ा ये नींबू की खेती करने में आपको?
हाँ। बहुत कठिनाई हुआ शुरुआत में। कठिनाई, कोई भी काम कीजिएगा तो कठिनाई का सामना करना ही पड़ेगा। सबसे पहला था कि लोगों के अंदर जागरूकता पैदा करना। जहाँ जहाँ खड़ा है इस गांव में विगत 40 वर्षों से 2020 तक में कोई भी लड़का या लड़की मैट्रिक पास नहीं था, साक्षर नहीं था यहाँ।
और नींबू की खेती के अलावे यहाँ पे और क्या क्या चीज़ की खेती यहाँ पे आसपास में किया जा रहा है?
अभी फ़िलहाल हम लोग इस साल का जो योजना है उसमें है पपीता लगाना, जिसमें लगभग यहाँ एक एकड़ के आसपास प्लॉट का विजिट हुआ है, घेराबंदी का कार्य चालू है, पपीता लगाया जाएगा।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम विद्याकर सिंह है। बेटर वर्ल्ड में हम वीसी के पद पर कार्यरत हैं, विलेज कोऑर्डिनेटर।
और आपको बता दें कि इस गांव की जो भी महिला है और यहाँ के पुरुष महान नगर की ओर वो कमाने के लिए बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि उनको पेट यहाँ पे पालना पड़ता है और रोज़गार की स्थिति यहाँ पे नहीं मिलने के कारण से लोग बाहर पलायन कर जाते हैं। और यहाँ की महिला जो है, पुरुष तो बाहर रहते हैं लेकिन महिला गांव में रह करके ग्यारह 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 की संख्या में महिला जो किसान है वो उनके मेहनत के तौर पे यहाँ पे नींबू की खेती की जा रही है। देखिए सर।
Jamui Today की खबरों से तुरंत अपडेट रहने के लिए डाउनलोड करें प्ले स्टोर से Jamui Today ऐप। अगर आप वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इसी के साथ अगर आप हमारे वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर।